हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही कमाल के काफ़ी सस्ते बजट स्मार्टफोन सैमसंग और टेक्नो की तरफ से। टेक्नो का स्पार्क गो वन ये आपको मिलता है दोस्तों सात हज़ार दो सौ तीन सौ के आसपास और साढ़े छः हज़ार का है दोस्तों Samsung Galaxy F05. तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको आप बताऊंगा दोस्तों कि इनके अंदर क्या क्या खूबियाँ हैं, क्या क्या कमियाँ हैं। आपको सैमसंग का Galaxy F05 लेना चाहिए या फिर टेक्नो का स्पार्क गो वन जो कि आईफोन 15, तो आईफोन के जैसा ही जो इसके अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है। तो जानेंगे दोस्तों कौन सा बढ़िया है, तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए देखते हैं सात हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास टेक्नो के स्पार्क गो वन के साथ क्या क्या मिलता है। सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर। इसके बाद जो है दोस्तों आपको कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। एक मिल जाता है सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर जिसकी क्वालिटी जो है दोस्तों काफ़ी बढ़िया है। फिर आपको मिल जाती है दोस्तों ये वाइट कलर में केबल जो कि USB to type C cable है। लेंथ और क्वालिटी केबल की आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वाइट कलर में केबल दी गई है। और लास्ट में दोस्तों रखा हुआ मिलता है वाइट कलर में कुछ इस तरीके के लुक में चार्जर जो कि आपको मिलता है दोस्तों एक जो है यहाँ पे दस वॉट का चार्जर। तो चार्जर सिंपल है टेन what का, कुछ इस तरीके के लुक में आपको दिया गया है। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको टेक्नो के स्पार्क गो वन के साथ मिलते हैं दोस्तों, आईफोन जो है फिफ्टीन के साथ। चलिए देखते हैं दोस्तों, अगर आप Galaxy F05 खरीदते हैं सैमसंग का साढ़े छः हज़ार का फ़ोन और वो आपको मिलेगा आठ सौ रुपये सस्ता, तो उसके साथ क्या क्या दिया गया है। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले ही मिनी बॉक्स मिलता है। इसके साथ जो है बॉक्स में कवर नहीं मिलता, एक फ़र्क तो यह है। दूसरा इसके साथ आपको यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। और इसके बाद आपको मिल जाती है दोस्तों टाइप सी केबल जिसमें दोनों तरफ टाइप सी पोर्ट है। तो केबल की क्वालिटी और ज़्यादा इसमें आपको ज़्यादा बेटर मिलती है, बिल्ड क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी है और ज़्यादा लेटेस्ट भी है ये केबल। लेकिन इसके साथ चार्जर नहीं है। तो दोस्तों आप जैसे इस फ़ोन को ख़रीदेंगे ना तो चार्जर जो वैसे बॉक्स के अंदर तो नहीं है, दिक्कत की बात तो है ही, लेकिन अगर अगर आप जो है ना उसको अलग से भी ख़रीद लेंगे तो चार्जर आपको पड़ जाएगा तकरीबन सात सौ रुपये का भी पड़ेगा, तो भी ये फ़ोन आपको सात हज़ार दो सौ तीन सौ रुपये के आसपास ही पड़ जाएगा। तो देखा जाए तो इस चीज़ में दोनों स्मार्टफोन सही हैं, लेकिन सैमसंग थोड़ा सा ज़्यादा बेटर फिर भी इस वजह से क्योंकि केबल ज़्यादा बढ़िया है और चार्जर पच्चीस वॉट का मिलेगा इसके साथ आपको ज़्यादा फास्ट। तो ये चीज़ आपको सैमसंग में फिर भी थोड़ी सी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। देखने में ऐसा लग रहा है इसके साथ चार्जर नहीं है तो इसमें ज़्यादा बड़ी दिक्कत है, लेकिन दोस्तों आपको इसका रेट भी कम मिलता है, तो ये चीज़ का बेनिफिट आपको मिल जाता है। बात करें दोस्तों डिज़ाइन के बारे में तो Galaxy F05 में जो इस तरीके के डिज़ाइन में आपको जो है दोस्तों सिंपल ब्लू कलर दिया गया है। इसके अंदर आपको वीगन लेदर फिनिश टाइप में जो है डिज़ाइन मिलता है, थोड़ा सा प्लास्टिक के टाइप का भी फील होता है, तो मतलब कुछ ऐसा जो है मतलब आपको जो है पैटर्न दिया गया है। दूसरी तरफ जो है दोस्तों टेक्नो के अंदर आपको जो है स्पार्क गो वन में प्लास्टिक के टाइप का पैटर्न दिया गया है और इसमें आपको आईफोन 15 की तरीके से कैमरे दिए गए हैं। सैमसंग के Galaxy F05 में आपको आईफोन 16 के तरीके से कैमरे मिलते हैं। अब कैमरा जो है तिरछे से नीचे की तरफ आ गया, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। बाकी जो है ना डिज़ाइन को लेकर मैं आपसे यही कहूँगा, टेक्नो के अंदर थोड़ी सी आपको आईफोन वाली फील ज़्यादा मिल जाती है। साइडों से जो उसका डिज़ाइन है ना फ्रेम का भी, वो भी मतलब वैसे ही फील होता है आईफोन जैसा। तो ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा जो है दोस्तों कॉम्पैक्ट भी है, साइज़ में भी छोटा है, तो बिल्कुल ही आईफोन जैसे ही लगता है ये।
आपको दोस्तों फिर भी दोनों में कौन सा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे लुक वाइज जो है टेक्नो का डिज़ाइन ही ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले की क्वालिटी किसमें ज़्यादा बढ़िया दी गई है। तो दोनों के अंदर आपको I P S H D plus display मिलती है, ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसे टाइप की मिल जाती है दोस्तों। डिस्प्ले जो है एच डी प्लस दी गई है, लेकिन रियलिटी के अंदर आपको कलर्स वगैरह किसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिलते हैं, ब्राइटनेस किसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी दी गई है, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों जल्दी से दोनों को सेटअप करके। तो यहाँ पे आपको जो है दोस्तों यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है और यहाँ पे आप टेक्नो में देखिए पंच होल कैमरा जो है इसमें डायनेमिक आइलैंड का भी फीचर है, मतलब ये बड़ा भी हो जाता है, नोटिफिकेशन इसी के अंदर आती है, फ़ोन ऑन करती है हेलो लिखा हुआ है एकदम इसमें, तो मतलब इसमें बिल्कुल ही आईफोन वाली फील आती है, वॉलपेपर भी आईफोन जैसे ही लग रहा है इसमें, तो वो चीज़ बिल्कुल ही दोस्तों ऊपर से नीचे तक और जो है अंदर से भी वैसे ही फील आ रही है। इसके अलावा दोस्तों सैमसंग के अंदर आपको डिस्प्ले में जो है रिफ्रेश रेट जो दिया गया है नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्स का ही मिलता है, तो मतलब स्मूथनेस आपको नॉर्मल टाइप की इसमें मिलती है। लेकिन टेक्नो के स्पार्क गो वन में जो है ना दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्स का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो इसके अंदर आपको स्मूथनेस और ज़्यादा बेटर मिल जाती है, ये चलाने में और भी ज़्यादा स्मूथ लगता है। डिस्प्ले का जो साइज़ है दोस्तों सैमसंग का ज़्यादा बढ़िया है, इसमें आपको साढ़े छः इंच से थोड़ी सी ज़्यादा मतलब इसी के आसपास डिस्प्ले मिल जाती है। टेक्नो में साढ़े छः इंच से थोड़ी सी कम डिस्प्ले दी गई है। तो डिस्प्ले के साइज़ को लेकर जो है दोस्तों सैमसंग बढ़िया है और जो है इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस भी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। सैमसंग के अंदर वन you आई है, चलाने में अंदर से मतलब Features वगैरह ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। टेक्नो के अंदर आपको जो है दोस्तों तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है सैमसंग के अंदर यूआई और जो है दोस्तों ये चीज़ बढ़िया मिल जाती है, डिस्प्ले का साइज़ बढ़िया है। टेक्नो में ये चीज़ आपको बढ़िया मिलती है, रिफ्रेश रेट ज़्यादा अच्छा दिया गया है। सबसे मेन चीज़ देखते हैं दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी में कौन सा फोन ज़्यादा बढ़िया है। तो टेक्नो के स्पार्क गो वन के अंदर आपको डिजाइन भी ज़्यादा बेटर दिया गया है, इसके अंदर है पंचहोल कैमरे वाला डिजाइन। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो है डिजाइन ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, रिफ्रेश रेट ज़्यादा अच्छा दिया गया है। बाकी बात करी जाए दोस्तों डिस्प्ले के कलर्स की, तो डिस्प्ले के कलर्स जो है सैमसंग में थोड़े से ज़्यादा बढ़िया है और ब्राइटनेस जो है वो आपको टेक्नो के अंदर थोड़ी और ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है। तो दोनों ही स्मार्टफोन्स जो है ना दोस्तों डिस्प्ले में अपनी अपनी जगह काफ़ी कमाल के हैं। सैमसंग में आपको ये खूबी बढ़िया मिलती है, यूजर इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया है, अंदर से Features वगैरह अच्छे लगते हैं, साइज़ ज़्यादा बढ़िया है और कलर्स काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। टेक्नो के अंदर आपको डिज़ाइन बढ़िया मिल जाता है, पंचहोल कैमरे वाला डिज़ाइन है और जो है डायनेमिक आइलैंड का फीचर भी है इसके अंदर, नोटिफिकेशन इसी के अंदर देखने को मिलेगी, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है और डिस्प्ले की ब्राइटनेस भी इसके अंदर ज़्यादा अच्छी है। तो दोनों स्मार्टफोन्स आपको जो है रेट के हिसाब से सही मिल जाते हैं दोस्तों। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर जो है प्राइसिंग के हिसाब से काफ़ी बढ़िया दी गई है। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड फोर जी के आप लगा सकते हैं। सैमसंग का फ़ोन जो है ना साइड से आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा मतलब मोटा है, थिकनेस इसकी ज़्यादा आपको मिलती है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे दोस्तों charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों ही फोन्स में। साइड में आप देखेंगे वॉल्यूम के बटन और पावर के बटन है। अब यहाँ पे सैमसंग के Galaxy F05 में ये काफ़ी बड़ी कमी है, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें नहीं है कहीं पे भी, ना साइड में ना बैक पैनल पर, लेकिन टेक्नो में साइड में आपको मिल जाता है।
टेक्नो के अंदर आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स दिए गए हैं और जो है दोस्तों सैमसंग में नॉइस कैंसिलेशन माइक मिलता है, तो दोनों के अंदर एक एक खूबी आपको ही मिल जाती है। इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों चार जी बी रैम दी गई है, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसे टाइप की मिल जाती है दोस्तों। रैम और स्टोरेज को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स आपको बराबर मिलते हैं। बाकी दोनों के अंदर आपको जो है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा। लेकिन चार्जिंग सपोर्ट जो है सैमसंग Galaxy F05 में आपको ज़्यादा बेटर मिलता है, पच्चीस वाट की चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, तो काफ़ी फास्ट है इसके अंदर। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का जो है फोर्टीन वर्जन दिया गया है लेटेस्ट, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया और एक जैसे टाइप की मिल जाती है। और जो है दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के कैमरे के बारे में बात करें तो सैमसंग में फिफ्टी एम पी मेन कैमरा मिलता है, टेक्नो के स्पार्क गो वन में थर्टीन एम पी। नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता, क्वालिटी जो है वैसे आपको ज़्यादा बेटर सैमसंग या Galaxy F05 में मिलती है, कैमरा इसका ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। और प्रोसेसर जो है यूनिसॉक का tiger T six one five processor है दोस्तों टेक्नो में, मीडियाटेक का जी एटी फाइव है सैमसंग में। तो इन दोनों फोन्स के अंदर आपको नॉर्मल यूज़ के अंदर दिक्कत नहीं होगी दोस्तों, दोनों स्मार्टफोन्स आपको सही मिल जाते हैं। थोड़ी बहुत गेमिंग करनी है तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको दोनों में से Konsa kharidna चाहिए। देखिए दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा, जैसे अगर आपको मतलब आईफोन टाइप का फ़ोन लेना आपको मतलब बहुत ही ज़्यादा पसंद है आईफोन और आपका बजट बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा सत्तर अस्सी हज़ार का, तो वो चीज़ से मतलब कई बार ऐसी डिज़ायर होती है कि हाँ भाई उसके जैसा फ़ोन भी मिल जाए तो भी बढ़िया ही लगता है, अच्छा लगता है, खुशी होती है। तो दोस्तों आप Tecno Spark Go वन ले सकते हैं। इसके अंदर आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन, रिफ्रेश रेट और जो है दोस्तों बैक साइड से डिज़ाइन अच्छा मिल जाएगा। ये चीज़ों में ये स्मार्टफोन ज़्यादा बढ़िया है और फिंगरप्रिंट स्कैनर है इसके अंदर, ये चीज़ इसमें बढ़िया है। बाकी दोस्तों अगर आपको जो है ब्रांड वैल्यू ज़्यादा चाहिए, क्वालिटी में आपको स्मार्टफोन जो है डिस्प्ले का आपको साइज़ और कलर्स वगैरह वगैरह बढ़िया चाहिए, कैमरा ज़्यादा अच्छा चाहिए, इसी के साथ बैटरी तो दोनों में अच्छी है लेकिन चार्जिंग सपोर्ट आपको ज़्यादा बढ़िया चाहिए। फिंगरप्रिंट स्कैनर सैमसंग में नहीं है, बस इसके अंदर काफ़ी बड़ी दिक्कत ये है। बाकी डिस्प्ले के कलर्स में, डिस्प्ले के साइज़ में, कैमरे में, इसी के साथ जो है ज़्यादा बढ़िया चार्जिंग सपोर्ट के साथ आपको सैमसंग Galaxy F05 बढ़िया मिल जाता है। तो दोनों स्मार्टफोन्स अपनी अपनी जगह आपको बढ़िया मिल जाते हैं। क्वालिटी में कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो है दोस्तों सैमसंग बढ़िया है, लेकिन Features में टेक्नो का स्पार्क गो वन। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके दोस्तों आपको दोनों में कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।